नमस्कार, Capital TV Bihar में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं आपके साथ पूजा चौबे। लहरों से डरकर नौका कभी पार नहीं होती और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। एक कहावत तो आपने सुना ही होगा, हथकड़ी लगे हाथों में नियुक्ति पत्र लिए शख्स की कहानी आज आपको सुनाने वाले हैं। कौन है और कहाँ के रहने वाले हैं? वो कहते हैं ना कि अगर आप किसी भी काम को शिद्दत से करो तो सारी कायनात आपको आपकी मंजिल तक पहुंचाने में लग जाती है। एक कहानी है नालंदा के राजकिशोर चौधरी का, जो जेल में रहकर बिहार लोक सेवा आयोग BPSC की परीक्षा पास की और वो अब टीचर बन गए हैं। न्यायालय के आदेश पर काउंसलिंग में उपस्थित हुआ और उसके बाद बिहार शरीफ व्यवहार न्यायालय ने जेल अधीक्षक को नियुक्ति पत्र कार्यालय जाकर उपलब्ध कराने और स्कूल में योगदान की व्यवस्था कराने का आदेश दिया। कोर्ट के आदेश पर राजकिशोर को पुलिस हिरासत में नियुक्ति पत्र लेने के लिए भेजा गया। उसके हाथों में हथकड़ी लगी थी। नियुक्ति पत्र लेने के लिए जब वे जिला शिक्षा कार्यालय पहुंचे तब वहां उनके हाथों में तब भी हथकड़ी लगी थी। नए नवेले शिक्षक को देखकर लोग दंग रह गए। नियुक्ति पत्र मिलने के बाद युवक को वापस जेल ले जाया गया। दरअसल नालंदा के गुरुजी का यह फोटो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है। यह फोटो राजकिशोर चौधरी का है, जो विचाराधीन बंदी है। राजकिशोर चौधरी का सपना था कि वो शिक्षक बने, लेकिन राजकिशोर चौधरी पर घरेलू विवाद का मामला चल रहा है। वह न्यायिक हिरासत में है और इसी कारणवश उसे जेल जाना पड़ गया। लेकिन उसने हार नहीं मानी और उसे जब पता चला कि बिहार में BPSC के माध्यम से शिक्षकों की बहाली होने वाली है तो इसके लिए फॉर्म भी निकला हुआ है, तब उसने फॉर्म भरकर जेल से ही तैयारी शुरू कर दी। जेल के अंदर दिन रात पढ़ाई की और शिक्षक भर्ती परीक्षा को पास कर शिक्षक बन गया। जब उसे इस बात की जानकारी हुई तो खुशी से उसके आंखों से आंसू निकलने लगे। कोर्ट के आदेश से ही युवक BPSC की परीक्षा दी और फिर काउंसलिंग में शामिल हुआ था। परीक्षा पास करने के बाद बिहार शरीफ व्यवहार न्यायालय ने जेल अधीक्षक को नियुक्ति पत्र उपलब्ध कराने और स्कूल में योगदान कराने की व्यवस्था का आदेश दिया। आपको बता दें कि इन दिनों बिहार में बड़े पैमाने पर शिक्षकों की बहाली चल रही है, जिसमें केवल बिहार ही नहीं दूसरे राज्यों के भी शिक्षकों का जमावड़ा लगा रहता है। शिक्षकों से जुड़े कई खबरें सामने आती रहती हैं और अभी हाल ही में एक BPSC पास टीचर का अपहरण करके पकड़ा हुआ शादी करवा दिया गया था। देखते ही देखते यह खबर काफी वायरल हो गई।
अब हाल ये रहा कि कुंवारे टीचर जो है संभल संभल कर स्कूल जा रहे हैं ताकि वह भी पकड़ा हुआ शादी का शिकार ना हो जाए। राजकिशोर चौधरी ने जेल में रहते हुए दूसरे छात्रों के लिए एक मिसाल कायम किया है। कोई भी काम, कोई भी चुनौती बड़ी नहीं होती, बस साहस होना चाहिए, जज्बा होना चाहिए, परिस्थिति कैसी भी हो सफलता पाई जा सकती है। यह साबित कर दिखलाया है राजकिशोर चौधरी ने। तो ऐसे ही तमाम खबरों के लिए आप सभी बने रहे हमारे साथ और देखते रहिए Capital TV Bihar.